हेलो एंड वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ में देखिए कॉर्णल स्टैंड कार्ड न्यू डिजाइन लेकर के आई हूँ जो बिगनेर्स के लिए है बहुत ही सिंपल है बहुत ही ब्यूटिफुल है कलर देखिए कितना ही प्यार लग यहाँ पे लिए पहले वी में छ시्ट में पना रीज का रिए याप तो चलिए थापना इसको मैंना सबस्टार कर लिए है अब धागों को देखिए मैंने कट कर लिया है रोटल यहां पर हमें छे दागे चाहिए और यह सभी कौड्स मैंने 7 मीटर में 7 मीटर में कट की हुई है तो आप सबसे पहले एक कोड को लेना है हमें और उसको हम डबल कर लेंगे इस तरीके से डबल कर लेना है और डबल करके हम इसको इसमें इस तरीके से फिक्स कर देंगे इस तरीके से में उपर की तरफ इसको फिक्स कर लेना है ऐसे हम दूसरा वाला कॉड लेंगे और इसको भी हम सेम ऐसे ही fix करेंगे तो देखे दो कॉट हमारी ये fix हो चुकी है अब हमें क्या करना है एक beats लेना है और इसके center वाले कॉट को ये करके उसमें डाल देंगे और अब यहां पर हम एक square knot लगा देंगे तो यहां पर यहां पर यूज हो चुके हैं दो और हम यहां पर यूज करेंगे फिर चार दागे और लोगे सेम ऐसे ही fix करके और हमको यह beats को डाल करके ready कर लेना है तो friends देखे मैंने यहां पर 6 के सबी धागों को यहां पर fix कर लिया है यहां पर मैंने साईड में कैसे बनाना है चाहिझी है कैसे बनाना हैมने दोसरे साइड में कैसे बनाना आपको बताऊँगी और और सेंटर में भी डिजाइन सेम यही बनेगा लेकिन गाठी जो हमने यह बनाई है उनमें काउंटिंग थोड़ी कम हो जाएगी जैसे यहां पर मैंने इसमें 18 नॉट लगाई है पूरी यहां से लेकर करके 18 नॉट फिर मैंने 3 बीट्स को डाला है फिर 18 नॉट यहां पर लग परता है चलिए हम कैसे लगाना मैं बता देती हो आपको अधिक नॉट अपने लग चुकी है वह पर मैं 17 नॉट और लगानी है सिंपल बिल्कुल है यह बिल्कुल बिगनर्स के लिए है आप आसानी से इसको बना सकते हैं एक पर आप ऐसे यह सिंपल स्क्वार नॉट हमको लगाती जानी है मैंने या पर फ्रेंट्स फ्रेंट को डाला है यह सेंटर में आप चाहें तो दून बहुत सकते हैं या फिर तीन से ज्यादा आप से ले सकते हैं है ईलिए मैंने बल्कुल सिंपल design बनाया है क्योंकि बिल्कुल बिगनर के लिए है इसलिए मैंने आपर ज़्यादा क्यों डफ नई बनाया से बिल्कुल सा डिजाइन का यूज किया है आप सिफ स्क्वेर नॉट और नीचे भी हम और बनाएंगे तो उसमें स्पाइल नॉट बनाएंगे तो दोनों नॉट ही बिल्कुल सिंपल हैं आप आसानी से इसको बना सकते हैं तो देखे इसी तरीके से प्रेंट्स अम अठारा नॉट लगा लेते हैं तो देखे मैंने आपर अठारा नॉट लगा लिए दिखे वन टू थी पॉर पाइप सिक्स एवन एट नाइन टैन एलेवन टोवल थर्टीन 14 15 16 17 18 18 नॉट हमारी लग गई हैं आप दिखिए यहां पर इलकुल यह बराबर भी है आप हम अपने बीट्स को यहां पर डाल देंगे 3 बीट्स हुमने यहां पर डाल दिये हैं यह दिखे किस तरीके से और ऐले हम एक बीट्स को ऐसे उपर करेंगे और यहां पर एक स्क्वैर नॉट लगा देंगे एक लगा दिया है ऐसे ही हम यह वाला बीट्स भी उपर करेंगे फिर यहां पर एक स्क्वाइर नॉट लगाएंगे फिर यहां पर एक स्क्वाइर नॉट लगाएंगे एक स्क्वाइर नॉट लास्ट वाले बीट्स की निचे लग जाएगी जब हम इसको फिक्स करेंगे उसक 17-10 और लगाएंगी जैसे हमने इस साइड में लगाई है चलिए इतना लगा करके रेडी कर लेते हैं तो देखे फ्रेंड्स मैंने यहां पर इस साइड वाला बना करके रेडी कर लिया वाला भी मैंने बना लिया जैसे मैंने बताया था यहां पर आमारी 18-12-14-16 लगा दी है तो देख लिए थोड़ा सा ही कम आया है यह देखे चार नॉट वन टू थी फोर चार नॉट इधर भी कम है तो चार नॉट हमने कम करी है आप हम अपको यहां पर एक पैनल अपना लेना है उसको इसमें फिक्स करना है तो देखे यह पैनल हम एक लेंगे और इस तरीके से साइ कि इस तरीके से चारव धागों को हमें इसमें होल दिया हुआ है इसमें डादेंगे देखे करके भी डाल सकते क्योंकि इसके थोड़े साइड्स खूल गई है कर देखे हमने सभी को इसके अंदर निकाल लिया है यह देखे यह लिएं इससे नौल जाजाए है यह हमारे सीधे चले आते हैं तो यह अभी यहां पर लंबे रहेंगे और जो कि यह चोटे हो जाते क्यों कि यह साइड हो जाते क्या हैं जो साइड हमारे कोट सरे इंक तर्हेंट की All the तो यहां पर दागे चलके वह छूटे हो जाएंगे और बीच वाले हमारे लंबे रहेंगे तो इसलिए हमको बराबर कर लेंगे साइड वालों को हमने बीच में कर लिया है और यहां पर हम एक नॉट लगाके छोड़ देंगे तक यहां से फिसले नहीं यह देखे इस तरीके से ऐसे हमारे धागे बिल्कुल बराबर हो जाएंगे तो यह देखे एक नॉट हमने यहां पर लगा करके ऐसे छोड़ देंगे और अब हम जो सेंटर वाला है इसको लेना है हमें यह देखे ऐसे हमारे धागे छोटे होते हैं यह जो साइड वाले धागे इतने हैं और सेंटर वाले धागे यह देखे इतने लंबे हैं तो हम नीचे इन वाले धागों से डिजाइन बनाएंगे और छोटे वालों को सेंटर में रखेंगे तो यह हमारे बराबर में आ जाए से इनको भी हम इसी में डाल देंगे अगर ऐसे नहीं जाते हैं तो आप कोई नुगीरी चीज ले ले इससे बहुत आसानी से चले जाएंगे इसमें और यह साइड वाले में इसको हम इस वाले होल में निकाल करके और ऐसे ही जैसे हमने फर्स्ट में नॉट लगाया है वैसे हम इधर भी नॉट लगाकर दोनों में रेडी कर लेते हैं तो देखे प्रेंटस मैंने सबी धागों को सबी होल से थीरी होल से समय बल॑ इक पर नॉट यहां पर लगा लिए हैं यह देखे इस तरीके से हमारा दिके बन गयाए बिल्कूल बराबर है नहीं किसी भी साइड में यह मारा जुक नहीं रहा है कुछ बहुत अच्छा से बन गया है आप देखें हमें क्या करना है आगे हम जो हमने यह डिजाइन बनाया था ऐसे हम यहां बनाएंगे आप चाहें तो यह स्क्वार नॉट सी बना सकते लेकिन मैं यहां पर स्पाइरल न लगाते जाएंगे तो यहां पर स्पाइरल नॉट लगाएंगे जैसे हैं यह वाला बनाया था फॉस्ट में तो हमने यह पर अठार नॉट लगाएंगे और उसके बाद त्री बीट्स डाल करके फिर उत्रा ही नॉट्स लगाएंगे इतना हम तीनों कि यहाँ पर मैंने दूसरा लगा करके रेडी कर लिया लिए इस तरीके से आप से इहाँ पर देख सकते Alma स्वेख गाया है इसका बन tissu अच्छा बन रहा है में कोई भी ज्जादा को बीकम नहीं है इसका ुपर वाले का तो फ्रेंट जैसे हमने यह दो लगाए हैं सेम ऐसे ही हम नीचे भी दो पैनल लगा लेंगे आपने देखा हमने सबसे पहले डिजाइन में क्या किया था स्क्वाइर नॉट बनाया है आप जो मैं यहां पर थर्ड बनाऊंगी उसमें भी मैं स्क्वाइरल नॉट ही बनाऊंग और फिर नीचे वाले में हम स्क्वाइर नॉट लगाएंगे तो फ्रेंट जैसे हमने दो प्रेंट को एड किया ऐसे हम दो इसमें और एड कर लेते हैं आपको चोगी आप तीन का भी बना सकते हैं पांच का जितना आपको अच्छा लगे आप उतने पैनल इसमें लगा सकते आयता है और सब्रीन नॉट और स्बर्दमें स्थक्वाइर नॉट कमें और गए ऑंद एड कर नार बनाया है दुकल लगा लेते हैं थ्री थोड़ा कम लग रहा था अब हमें क्या करना है जो धागे हैं इनको आपको इतना लंबा रखना है उतना रख सकते हैं मैं यहां तक रख रही हूं तो हम इनको यहीं से कट कर देंगे अब दो धागों में हम एक बीट्स डाल देंगे और एक बेल्स को डाल देंगे अगर आप यह डालना नहीं चाहते हैं तो भी कोई ज़रूई ने आप यहीं पर जैसे नॉट अपने लगा है आप यहीं पर खतम भी कर सके एक नॉट लगा के छोड़के धागों को इस तरीके से स्टिच कर दें तो ऐसे भी अच्छा लगेगा लेकिन अगर आप डालना च यह भी डाल सकते हैं दोसे ज्यादा डालना चाहें तो भी डाल सकते हैं यह इक हैकने कर दाल से तर्वे के हम क्वे सबस्क्राइन करना है है हम मुझे लेंगे एक से अार। मीटर तक कर देखें में डेड़ मीटर का धागा ले लिया है इसको इस तरीके से थोड़ा हमने इतना मोड़ा है कॉर्णर पे इसको डबल करके फसालेंगे इसमें यह देखें मारा बहुत अच्छे से फिक्स हो चुका है जैसे हमारा यह डिजाइन है स्वेशे यह डिजाइन आ जाएगा आप चाहें तो इसमें स्क्वाइर नॉट यह स्पैरल नॉट भी लगा सकते हैं अब देखें हम क्या करेंगे एक हम नॉट इसमेंख धागे को अटाइच करने में एक हम और लगा लेंगे मैं आ है ओ और शे सी택लेंगे अब आखें 생각 हराने है और फिर सेम वही एक बार उपर की तरफ से पाइप इन करना है एक बार नेचे की तरफ से और नॉट्स लगा देनी है देखे त्री नॉट्स हमारे फिर लग गई है फिर एक बीट समिस में डाल लेंगे और फिर सेम वही एक बार उपर की तरफ से पाइप इन और नीचे की तरफ से यहां पर देखे यह तो आप इसको ऐसे थोड़ा खिसका दें यह विल्कु नहीं दिखेगा इस तरीके से फ्रेंड्स आम इतना करके रेडी कर लेते इसमें पाइप इन कर लेते और नीचे लटकन लगा करके रेडी कर लेते हैं तो देखे फ्रेंड्स मैंने यह सभी में बेल्स को अटेच कर लिया है यह देखे तीनों में अच्छे से बेल्स अटेच हो गई है और उपर की साइड में मैंने यह सभी धागों को लगा करके रिंग भी अच्छे से कवर कर लिया है सभी बीट्स भी लगा दिया है यह कहीं कैसा लगा मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो में वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकोन को जुरूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचें तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स् design के साथ में